हमारी दुनिया नेचर का एक आर्ड वर्क लगता है इस पूरी दुनिया में नेचर ही ऐसी चीज है जिसे इंसानों ने नहीं बनाया वो इंसानों के बनाई हर चीज से जादा खुबसूरत है दोस्तों नेचर जितने खुबसूरत है उतने हैरान करने वाला भी है नेचर में ऐसे चीज़े मौजूद है जिने देख कर आप अपने नाखून चुबा लेंगे और अपनी आखों पर भरोसा नहीं कर पाएंगे इस वीडियो में हम बात करेंगे नेचर से जुड़े जीव जन्तों की ऐसे जानवर जिनके पास ऐसे स्किल्स से चिनों देख कर आपका मौँ खुला कख खुला रह जाएगा दोस्तों इस दुनिया में आई हर चीज का एंड जरूर होगा लेकिन जैली फिश के साथ ऐसा नहीं है जैली फिश एक ऐसी लिविंग क्रियेचर है जो कभी मरती नहीं इसका ये मतलब भी नहीं है कि इसे भी अपनी पूरी जिन्दगी बढ़ापे में बितानी बढ़ती है दोस्तों जैली फिश के पास कभी बूड़े ना होने की स्किल्बी है अब आपके दिमाग में ये हैरानी हो रही होगी कि आखिर ये कैसे हुआ जैली फिश एक खास तरह का प्रोसेस फोलो करती है जिस दौरान वो एगल्ट एज में पहुँचने के बाद खुद को टेस्ट ट्रॉप कर लेती है और उसके बाद इम्मेचूर एज से अपनी लाफ स्टार करती है एक जैली फिश से कई सारी जैली फिश प्रिड्यूस होती है नेचर का ये करिश्मा हैरान करने वाला है साबाह में पाए जाने वाला निन्जा स्लैक की गई खासियत है जी हा दोस्तों इस स्पीशीज की मेल्स लैक, फिमेल्स लैक की तरफ ऐसे एरो थो करते हैं जो उन्हें फर्टिलाजेशन की लिकसाता है ये सारे एरो मेल्स लैक की आउटर स्किन पिडूस करते हैं नमबर आठ लाइबर्ड दोस्तों अगर आपको नई-नई भाषाएं सीखने का शोगा तो ये पक्षी आपका एक अच्छा दोस्तों बन सकता है लाइबर्ड एक बहुती ज्यादा यूनिक बर्ड है इसी यूनिक बनाती है इसकी अडॉप्टिंग स्किल्स ये बर्ड नई भाषाओं को बहुत जल्दी पकड़ लेता है और तो और ही इनने बोल भी लेता है साइन्टिस्ट में जब इस बर्ड पर रिसर्च की तो उन्होंने पाया है नमबर साथ कैंसर डिटक्टिंग डॉप्ट दोस्तों नीचर ने डॉप्ट्स की नाक को कौफी ज़र्द स्ट्रॉंग बना है इसी कारण डॉप्ट्स कैंसर तक को पकड़ पाने में काम्याम हो जाते है यह हरान काने वाला फैक्ट कई सारी रिसर्च के बाद सामने है डॉप्ट्स की नाक में एक ऐसा टीशू होता है जो कि कैंसर की सेल्स को सेंस कर सकता है एक रिसर्च में जब डॉप्ट्स पर टेस्ट किया गया तो पाया गया कि 95 प्रतिशत केसेज में डॉक्स ने कैंसर को पैचान लिया जो कि किसी डॉक्टर के सकस्स रेट से भी कहीं जादा है नमबर 6 स्पैनी माउस लेकिन ये माउस अपने पूरे के पूरे शरीर को रीजनरेट कर सकता है हाँ दोस्तों सही कहा अगर आप इस माउस को जंगल का वुल्वरीन कहें तो गलत नहीं होगा जब ये माउस किसी शिकारी जानवर की खायद में आ जाता है तो ये अपने पूरे शरीर के परत वहीं छोड़ कर भाग जाता है इसी रीजेनरेशन स्किल्स से ये यूनिक बन जाता है दोस्तों आपने कभी पहाड पर चड़ाई की होगी तो आप ये जानते होंगे कि ये कितना मुश्किल काम होता है लेकिन क्या आप कभी सोच सकते हैं एक बकरी एक पहाड पर चड़ सकती है ये यूरोपियन पहाडों पर रहने वाले आलपेन आईबेक्स बकरियां ऐसा कर सकती है इस पर कायर की बकरियों को नैचुरल क्लाइमर का जाता है क्योंकि ये किसी पहाड को बड़ी आसानी से चड़ सकती है ये काफी ज़्यादा है दूस्तों ऐसा वो अपने पैरों के गारण धरबाती है उनके पैरों में किसी कार के टायर से भी ज़्यादा ग्रिप होती है उन्हें बस अपना बैलेंस बनाना होता है वाकी सब आसानी से होजात अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो लाइक के बटन पर क्लिक कर दीजिए अगर आप ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को चेक आउट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलेगा